निर्मला सितारबन जी और उनकी टीम को मैं citizen friendly, development friendly और future oriented budget के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। ये देश को समरुद्ध और जन जन को समर्थ बनाने वाला budget है। इस budget से गरीब को बल मिलेगा, युवा को बहतर कल मिलेगा। इस budget के माध्यम से मध्यमबर को प्रगती मिलेगी, विकास की रप्तार को गती मिलेगी, इस budget से टैक्स व्यवस्था का सदर्ण करना होगा, इंफास्ट्रक्चर का आधुनी करना होगा। ये budget उद्यम और उद्यमियों को मजबुत बनाएगा, देश के विकास में महिलाओं की भागिदारी को और बढ़ाएगा। ये budget सिक्षा को बहतर बनाएगा, आर्टिफिशल इंटेलिजेंस और स्पेस रिसर्च के लाब को लोगों के बीच पहुचाएगा। इस budget में आर्थिक जगत के reform भी है, आम नागरिक के लिए ease of living भी है और साथ ही गाव और गरीब का कल्यान भी है। ये budget एक green budget है, जिसमें पर्यावरान, electric mobility, solar sector पर विशेस बल दिया गया है। पिछले पांच साल में देश निराकचा के वातावरन को पीछे छोड़ चुका है। उस वातावरन से भार निकल गया है। अज देश उम्मीदों से भरा हुआ है, आत्म विश्वास से भरा हुआ है। बिजली, गैस, सड़क, गंदकी, प्रस्टाचार, विआईपी कल्चर, अनेक अनेक कठिनाईयां, सामान ने मानवी को अपने हक के लिए जद्दों जहाद की जिन्दगी, याने एक प्रकार से खुज से उसको जूजना पड़ता था। उसको कम करने के लिए हमने लगाता प्रयास किये हैं, सफलता भी मिली है। पर पहुंचना भी निश्चित है। ये बजेट आशा, विश्वार और आकांशा का बजेट है। ये बजेट 21 सदी के भारत की अपेशाओं को पूरा करने और न्यू इंडिया के निर्मान में एक एहम कड़ी साबित होगा। ये बजेट वर्द 2022 यानि आजादी के 75 वर्ष से जुड़े संकल्पों को पूरा करने में देश का मार्ग निर्धारन करेगा। पिछले पांच वर्ष हमारी सरकार ने गरीब, किसाम, दलीत, पीडीत, सोसित, बंचित को ससक्त करने में एमपावर करने के लिए अनेक भीत कदम उठाए। अब अगले पांच वर्षों में यही एमपावर्मेंट उन्हें देश के विकास का पावर हाउस बनाएगा। पिएम किसान सम्मान निजी के माध्यम से किसानों को सीधे लगभग 87,000 करोर, 87,000 करोर रुपिये का ट्रांसपर हो या 10,000 से ज़्यादा फार्मर, प्रडूसर, और नेशन, एप पी ओ का संकल्प मच्वारों के लिए प्रधान मंत्री मत्स्य संपदा योजना हो या नेशनल वैर हाउसिंग ग्रीड की स्थापना ये योजना हैं। वर्स 2022 तक किसानों की आए दो गुणी करने में प्रभावी भूमी का निभाएगी। ग्रामी नर्थेववास्ता में निवेश बढ़ाने से गाउं में ही रोजगार के नए अवसर भी बढ़ेंगे। जन शक्ति के बिना जल संचय संभव नहीं है। जल संचय जन अंदोलन की भावना से ही हो सकता है। इस बजेट में वर्तमान ही नहीं भावी पीडी की चिंता साप साप नजर आती है। स्वच्छ भारत मिशन की तरह हर गर जल का अभियान देश को जल संकर से निपटने के लिए पूरी तरह सक्षम बनाएगा। बजेट में लिए गए फैसले अगले दसक की निव मजबूत करने के साथ ही नव जबानों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलेंगे। ये बजेट आपकी अपेक्षाओं का, आपके सपनों का, आपके संकल्पों का भारत बनाने की दिशा में एक एतिहासिक कदम है। मैं कल काशी में इस विशेपर विस्तार से बात्चित करने वागा हूँ, लेकिन आज मैं फिलहाल फिर एक बार वित्नमंत्री और उनकी पूरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और भारत के समी नागरिकों को उजवल भविश के लिए अनेक अनेक शुबकावना देता हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद